हालो फ्रेंज आपका मेरे चैनल को सागत है तो आज मैं बहुत ही प्यारी सी चीज बनाने वाली हूं तो यकिनन आपको पसंद आएगी तो यह देखें इस तरह के ढखकन आप भी ना फेक हैं कैन के और इससे आप बहुत ही अच्छी और खुबसूरत ब्यूटिफुल बना सकते हैं तो वीडियो को पूरा देखें इस कि ना करें और अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें चैनल के पहली बारा तो सब्सक्राइब कर लें साथ ही साथ देल आपन को जरूर दबा दें ताकि में जोबी वीडियो डालूं वह सबसे पहले हैं ठीक है और तो यह कैन का ढखकन है तो इस तरह के दो ले लें तो मैं आपको बहुत ही प्यारी से चीज़ से बना के दिखाने वादी हूं तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यह दस नंबर का कुरैश्या ले लिया है तो यह सीडी साइड है और यह है उंटी है तो हम इधर से सुरू करेंगे यहां से तो कीरिंग की वीडियो मेरी और भी टली यूनिया मेरी चैनल पर जाके आप टेक सकती है तो इस तरह सुरू करेंगे हम इसे ऐसे पकड़ लेंगे तो चैन बनाएंगे फिर पंदा लगाएंगे और हाब डबल कुरैश्या इसमें बोनी में तो इ इसमें सत्रा बार बुननी है तीन बार बुननी ऐसे पंदा लगाएंगे और यह से चार पार शे और इस धागे को पकड़ रहेंगे ताकि अंदर दब जाएंगे साथ, आर, नोग, दसी, क्यारा, बारा, टेरा, तेरा, जोधा, पंदरा, सोला, सत्राव, ठीक है तो अगर आपको गया प्लग रहा है तो इसमें अठाव भी कर सकते हैं तो इस तरह से अठाव इसमें हमें बुन्नी है बारा वार ठीज सिफंदा लगाएंगे तो हाब डावल कुरेसिया ही बुन्नी है इसमें भी इस तरह से दो तीन चार पात छे बार बन्नेक वार तीन चैन बनाएंगे फिर शे वार आप दबल कुरेशिए फिर जगल तीन जबते ही जबते हैंगे थोड़ा पासमें छे वार फिर से गोलेंगे इस पर दो तीन चार पार छे इसको यहां जोडेंगे तो यह कुछ इस तरह बन जाएगा फिर तीन चैन बो दो चैन मनाएंगे फिर सब में सारी चैनों में एक एक वार तावल कुरेश होंगे है ना सब स्याएगा फिर तो यह देखें यह मैंने डबल कुरेशिया एक एक बार सारी चैनल में बुन ली यहां तक कि अब दो चैन मनाएंगे ऐसे इसको हम ऐसे घुमाएंगे अब पंदा लगाकर इस तरह बनाएंगे एक बार आगे से और एक बार इस तरह पीछे से जितनी भी डबल कुरेशिया बनी हुई है उनमें ही डालते हुए इससे बनना है तो इस अबने हम इसी तरह बुलेंगे तो इसे देखे इस तरह से बना दिया पूरे में दागा तोड़ा लंबा केज कर दुगा निकाश्य झाव्ट अब इस तरह बार आएंगे पर हमेसे कट कर देते हैं तो यह देखें इस तरह बन गया फिलावर बनाएंगे हम इसका लगाने के लिए इसी तरह का मैंने एक और बना रखा है तो यह बनाने वाली हुँ है तो इसके लिए हम चेन मनाएंगे पहले छे तीन चार पार छे छे चैन मनाने के वाद यहां जोड़ेंगे फिर दो चैन कि छे चैन मनाने के वाद यहां जोड़ने के वाद दो चैन मनाएंगे उसको इस तरह पकड़ने और फंदा लगाकर दो बार डबल कुरेश यह बनाएंगे फिर दो चैन मनाएंगे फिर इस वोल में इस तरह से फिर दो चैन और फिर दो बार डबल क्रेश है और फिर दो चैन और फिर इसी गोल हुई तो इस तरह की मुझे पांच बनाना है तो दो बन गई तीन और बना लेती हूँ तो यह मैंने पूरा फ्लावर बना दिया धागे को इस तरह खेच कर कट कर देती है तो इसमें हम मूती लगा देंगे एक मूती लगा देंगे इसमें तो यह देखी इसमें मैंने मूती लगा दिया अब इसको हम यहां लगा देंगे खेंगे तो डिया प्सक्रषए, हाएं कि गड़ा प्सक्रशबर oke ? तो इसा자를 एते झाल्सी को हम एक व मैंने पना एक शल्मी हूँ इसे लगाते हुए इसे पका कर देंगे ठीक है तो यह देखी मैंने लगा दिया अभी इन दोने को इस तरह पकरेंगे हम ऐसे कि पूरी में हमें सिलाई लगानी है तो यह दागा बड़ा छोड़ा था ना इसे लिए डालेंगे तो इन दोनों को मुझे उल्टा उल्टा पकड़ना है तिक ऐसे सीथी तरफ उल्टी इस तरफ रखके और सिलाई लगाते हुए हर चैन में ऐसे डालकर आइसे तो देखे फिरेंज मैंने यह सिलाई लगा दी यहां इसको हम सिदा करेंगे यह देखें कितने खुबसूरत चे वाकिट बन गई है तो यह है वाकिट की रिंग बहुत असानी से मैंने इसे बना दिया और देखें इस तरह से हम चादी के उसमें डाल देंगे इन दोनों को कहां से हमें इनको हम टाइट कर देते हैं यह देखें बड़ी प्यारी सी यह कीरिंग बन गई है तो यह बहुत ही सुन्दर लग रही है तो इसी तरह की अच्छे अच्छे वीडियो के तार साथ में मिलती रहूंगी तो मेरे चैनल को लोग सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ बेल आइकन को जरूर दवा दे ताकि मुझे वीडियो डालूं को सब्सक्राइब